एक तरफ आप बात करते हैं कि congress जो है वो bjp से मिली हुई है, aamaadmiparty ने आरोप भी लगाए हैं इस तरह के कि kamalnath ने शिवराज को सत्ता सौंपी थी।
हम्म। हम्म।
एक तरफ ये बात आती है, दूसरी तरफ दिल्ली में अध्यादेश हटाने के लिए आप congress के पास जाते हैं, केजरीवाल जी उनसे, राहुल गांधी से मुलाकात करते हैं और चाहते हैं कि उनका साथ मिले। ये कैसा गठजोड़ है?
अ, सिर्फ congress के पास नहीं जाते हैं, छब्बीस ऐसी पार्टीज हैं, छब्बीस ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, जिनका ये एक अलायंस बना है जिसका नाम इंडिया है। और ये सिर्फ राहुल गांधी का सपोर्ट नहीं है, ये क्योंकि एक आपको जब बहुत बड़े चोर से लड़ना होता है उसको आपको बहुत सारी पावर गैदर करनी पड़ती है। हम विधानसभा में किसी भी तरीके का कोई अलायंस नहीं कर रहे ऑल ओवर इंडिया में। This alliance is only for 2024 और वो भी इसीलिए है क्योंकि जब महसूस हुआ कि इतना बड़ा आदमी जो इतना लगातार गंदगी कर रहा है उसके लिए हम अकेले होकर नहीं लड़ सकते। हो सकता है कि जो अलायंस बना है अब वो सारे अलायंस मिलकर एक दूसरे का सपोर्ट करने के चक्कर में हो सकता है कि बेहतर हो जाए, हो सकता है पूरा भ्रष्टाचार खत्म होने लगे, सिर्फ भाजपा एक अकेली भ्रष्ट पार्टी बचे। कभी-कभी कुछ अलायंस ऐसे होते हैं जो आपको देश को फायदा दे। तो ये जो अलायंस है दैट इज फॉर 2024। और अगर इस अलायंस में भी एक तरीके हैं कि अगर इसमें भी कोई भ्रष्ट होगा उस पर भी कार्रवाई की जाएगी। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ congress की हम बात करेंगे, टीएमसी भी है इसमें और बहुत सारे रैंडम पार्टीज हैं, बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया है।
हम्म।